आज हम लोग हैत्राबाद में हैं यहां पे और हमारे अंतरंग मित्र डॉक्टर संजीर चौधरी की बेटी की शादी है यह मंदब सजा हुआ है और मेरी गोल्ड होटल में हम बैठे हुए हैं काफी नए पुराने दोस्त और ठाकों की महफिल है और महफिल में बहुत सारी पॉनक में इजाफा करने के लिए लोग बैठे हुए हैं एक मैडम है मेता मिश्रा जी यह हैं शीला सिनहा जी यह हैं हमारे मित्र लाकेश मिश्रा जी अभी आप लोग ने जो हसी सुनी है तो इसलिए मैंने कहा कि ठाकों की महफिल में ना आया करो ना जाया करो हम जैसे दिल जिलों की नजरों को बचा कर दिल ना जलाया करो तो यह हैं हमारे राकेश भाई और देखिए मज़ेदार और गनमपत्नी विनिता जी के बारे में कहना मत्या कि छोटा मोह बड़ी बात इनको कुछ कहें नहीं यह इतना सुभ कारी कर रही हैं समाज के लिए और लोगों के लिए बच्चे जो हैं जो गरीब परिवार के और उनको और सबसे बड़ी बात है कि अपने हाथों से मसाला सिल्वर्ट और लोड़ा में पिसा जाता है यह मैं बच्पन में जानता था कि मेरी मा से वह करती जी आप तो मिक्सी का जमाना है लेकिन यहां मैदम है जो कि सिल्वर्ट पे बैठ के और वो करती आप और वहां पे फिर सारे बच्चों को जो कि चोपरी में और जो बहुत ही मजबूर बच्चे हैं परिवार हैं लड़के लड़किया हैं उनको अपने हाथों से खिलाती हैं बनाती हैं तो यह इनके लिए तो मैं मतलब कि इतनी बधाईयां और सुप कामनाय हैं कि कम है और यह मैडम का थोड़ा समय कुछ सुनना चाहता कुछ आपका कैसे चल रहा है और आपको यह प्रेढ़ना कहां से मिली कि आप यह शुरुवात करें और इस फिल्ड में जाए जो इसको समाथ सेवा तो हमने बहुत सुना हुए कि पूरे विश्मे समाथ सेवा का हर फिल्ड में लोग है और हर जगह विमन पावर है और पता नहीं क्या क्या है सब लेकिन आपका जो यूनिक वो है ना यह बहुत एकदम अपने तरीके में अलगी है जो कि बच्चों को और यह वह देखना बनाना सबसे बड़ी बात है लोग बना के ले जाते हैं होटल से आउट्सोस करते हैं लेकिन मैडम है विनिता जी जो कि खुद इनाथों से बना के और बच्चों को खिलाना और उनसे लिख जाना ईये बहुत बड़ी बात होती है और बहुत बड़े दिल की बात ही रह sie तो सब के बस के बात नहीं है कि इतनी छोटे लेवल पर जाके और हम लोग के सब की सुप कामना है कि इसी तरह अच्छा काम करें मैडम दो में दो शब्द कुछ बोलेंगे देखे ऐसा है कि कुछ भी मैरेज दे हो बढड़े हो कुछ भी हो तो हम लोग मार्केट से लेके दिया करते थे बच्छों को जाके स्लम सेरिया में बच्छों के साथ टाइम भी बिताते थे और उनके लिए कुछ ले भी जाया करते थे पैकेट्स में लेकिन मेरा छोटा बेटा युएस में उसका थोड़ा जादा था कि ममी एक काउव एड़ाप्ट करो जिसमें कि जाके बच्छों को फिलाओ कुछ अलग करो बात करते करते थे तो उसमें वो आइडिया दिया और इनिसियेटिव मेरा बरा बेटा और मेरे पती का बहुत धन्यवाद मेडम और इसी तरह आप शुब कारे करते रहें और आगे बढ़ते रहें और हम लोगों को मौका दीजिए कि आये दर्सन करें ऐसे महान विभूतियों को आप जोड़कर रखे हुए हैं बहुत-बहुत धन्यवाद और शुब कामने